इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। यह दस्त को भी रोकता है जो इस दवा के side effect के रूप में हो सकता है Kevaplan 625 Tablet एक prescription दवा है इसे नुस्खे के अनुसार लेने की सलाह दी जाती है इसे भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है लेकिन बहतर प्रभावकारिता सुनिश्चित करने के लिए इसे एक निश्चित समय पर लिया जाना चाहिए अनुशन सित्खुराक से अधिक का सेवन न करें क्योंकि इससे आपके शरीर पर हानिकारक प्रभाव पर सकते हैं यदि आपको एक खुराक याद आती है तो जैसे ही आपको याद आए इसे ले लें बहतर महसूस होने पर भी उपचार का कोस पूरा किया जाना चाहिए उपचार के अचानक बंध होने से दवा की शक्ति प्रभावित हो सकती है इस दवा के कुछ सामाने दुश्प्रभाव मतली, उल्टी, दस्थ, अपच आदी है यदि कोई भी दुश्प्रभाव बढ़ जाता है तो आपको तुरंत अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए यदि आप किसी भी अलजी प्रतिक्रिया यानी की चकते, खुजली, सूजन, सास की तकलीफ, आदी का अनुभव करते हैं तो आपको ततकाल चिकित सा सहायता लेनी चाहिए इस दवा को लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आप किसी भी स्वास्थि स्थिती के लिए कोई दवा ले रही है गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए शराब पीने से बचें क्योंकि इस से इस दवा के साथ अत्यधे को नींदापन हो सकता है ये आमतोर पर आपकी गाड़ी चलाने की क्षमता को कम नहीं करता है लेकिन अगर आपको नींद या चक्कर आ रहा है तो आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए तेजी से ठीक होने के लिए आपको पर्यापत आराम करना चाहिए स्वस्था हार भी लेना चाहिए और खूब पानी पीना चाहिए आपका डॉक्टर आपके शरीर पर दवा के प्रभावों को जानने के लिए कुछ प्रयोगशाला और नेदानिक के लिए कह सकता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद